झारखंड का एक ऐसा गांव जहां मोबाइल तो लोग इस्तेमाल झारखंड में करते हैं, लेकिन इन दिनों मोबाइल फोन को चार्ज करने बिहार जाते हैं। अगर आपको कहा जाए कि डिजिटल युग में आपको बिजली से चलने वाले उपकरण के बिना ही रहना है तो शायद ये सुनने के बाद आपका रिएक्शन कुछ अलग ही होगा। इस आधुनिक युग में जहां बिना बिजली के जीवन की कल्पना भी नहीं की जा सकती है, वहीं झारखंड के गोड्डा के महगामा प्रखंड अंतर्गत गोरगामा गांव में पिछले पंद्रह दिनों से ग्रामीण बिना बिजली के जीवन व्यतीत कर रहे हैं। दरअसल गोरगामा गांव के रविदास मोहल्ले के ग्रामीण पिछले दो महीने से बिजली की समस्या से परेशान हैं। ग्रामीणों ने कहा कि दो महीने पहले ही गांव में लगे 50 केवी के ट्रांसफार्मर का दो कॉयल जल चुका था। बाकी बचे एक कॉयल से पूरा गांव कम वोल्टेज में बिजली जला रहा था, जिस वोल्टेज से बल्ब की कम रोशनी के अलावा कोई भी उपकरण नहीं चल रहा था। इसकी शिकायत दो माह पहले ही बिजली विभाग को की गई थी, लेकिन विभाग ने इस समस्या को अनदेखा कर दिया। पंद्रह दिन पहले गांव के ट्रांसफार्मर का तीसरा फेज भी खराब हो गया और उसके बाद अब तक पूरा गांव अंधेरे में ही जीवन व्यतीत करने को मजबूर है। गांव के इस ट्रांसफार्मर से करीब सौ उपभोक्ता जुड़े हुए हैं और उन सभी को इस ट्रांसफार्मर के खराब होने पर परेशानी हो रही है। आलम यहां तक है कि गांव के लोग मोबाइल तक चार्ज करने के लिए बगल के बिहार के अगैया गांव जाते हैं। मोबाइल के साथ गांव की महिलाएं पानी लाने के लिए भी बिहार के इसी गांव में जाती है। पिछले पंद्रह दिनों से बिजली ना होने की वजह से घर का मोटर पंप भी नहीं चल रहा है। इस गांव के बीच से गुजरी सड़क बिहार व झारखंड की सीमा है। सड़क की इस तरफ गोरगामा व उस तरफ अगैया गांव बसा हुआ है। सामाजिक तौर पर दोनों गांव के लोग आपस में ग्रामीण की तरह रहते हैं। प्रशासनिक दृष्टिकोण से व्यवस्था बटी हुई है। वहीं गांव के सरभूदास ने कहा कि इस समस्या को लेकर दो से तीन मर्तबा वे लोग विभाग और स्थानीय जनप्रतिनिधि को आवेदन दे चुके हैं, बावजूद इसके इस पर कोई भी गंभीरता से ध्यान नहीं दे रहा है। बिजली ना होने की वजह से सबसे अधिक परेशानी रात में बच्चों की पढ़ाई में हो रही है। अंधेरे में बच्चे पढ़ नहीं पाते हैं और महिलाओं को घरेलू काम करने में भी काफी परेशानी होती है।
इस ट्रांसफार्मर में एक सौ से करीबन ऊपर होगा।
लगभग एक सौ से ऊपर कंज्यूमर है यानी कि एक आध सौ घर जो है पिछले पंद्रह दिनों से अंधेरे में है।
पूरा अंधेरा है। परेशानी तो ऐसे एक एक महीना से हो रहा था। कुछ
प्रयास क्या क्या किए इसको बनवाने का आप लोग?
प्रयास किए हम लोग, महेश शर्मा जो मिस्त्री हम लोग को पड़ता है उसको बुलाए तो ट्रांसफार्मर खोल को देखा तो उसको भी रिपेयरिंग किया तो लेकिन वो सक्सेस नहीं हुआ।
का लगभग
परेशानी तो एक एक महीना से करीबन ऊपर हो रहा था, लेकिन पंद्रह दिन से बहुत ज़्यादा हो रहा है।
पंद्रह दिन से क्या हो रहा है?
ये तीनों फेजे खत्म हो गया, तीनों कॉइल।
नहीं में दिक्कत
मोबाइल बगल में बिहार पड़ता है गैया, वहाँ जाकर हम लोग चार्ज उर्ज करते हैं। गैया गाँव में बगले में पड़ता है।
आ,
ये हम लोग छो, छोटा छोटा बच्चा वगैरह है, बहुत परेशानी उठाना पड़ रहा है अभी इस समय में।
बहुत ना क्या बोला विभाग कब तक में बना के देगा?
विभाग को तो आवेदन दिए थे, दो मरतब दे दिए, लेकिन बोला हो जाएगा हो जाएगा, लेकिन अभी तक कहीं नहीं कुछ हो रहा है।
कुछ।